आउनी इस टूटियर ब्रांट चैनल में बार आपका फिर से स्वागत हैं देखिए हम लोग जो है बाल मनोबिग ज्यान इन से डिपी किस रिंखला को लेकर आगे बढ़ रहे हैं और जिसमें आज की टापिक है वर्तमान भारती समाज यूं भारती सिक्षा प्रारंबिक सिक् इछले वीडियो में आप सिच्छर का उसल को पढ़े थे आज की टापिक आपके सामने है और बहुत ही महत्पूर्ण होने वाला है वीडियो क्योंकि आधनी की सिक्षा से भी जो है क्यूस्चन रहते हैं तो चलिए आज की सुरुवात करते हैं वीडियो एद पसंद आये त अपने दोस्तों को भी शेयर करें चुकि एसी डिपी सभी के लिए निवार है चाहिए वो बीटी सी डियलेड टेट सुपर टेट आर टेट सी टेट कुछ भी कर रहा हो सभी के लिए एक ही होता है तो बहुत बहुत पूर्ण वीडियो है चलिए स्रिंखला को आगे बढ़ा प्रहला क्यूस्चन है कि वर्तमान भारती समाज में महत्पूर्ण है तो वर्तमान भारती समाज में क्या महत्पूर्ण है एक ही करण नेक्स्ट है एकी करण का अर्थ है तो एकी करण का क्या अर्थ है संपूर्ण समाज को एक समझना संपूर्ण समाज को एक समझना नेक्स्ट है सामाजिक एकी करण का साधन है तो सामाजिक एकी करण का साधन क्या है सिक्छा नेक्ट पॉइंट है सामाजी के और राष्टी एक्ता पर बल दिया तो यह प्रस्ण कही देख से पूछा जा सकता है किस आयोग ने सामाजी के और राष्टी एक्ता पर बल दिया तो कोठारी सिख्षा आयोग ठीक है? कोठारी सिख्षा आयोग कोठारी सिच्छा आयोक का गठन हुआ कब हुआ था? 1964 से बिस्विध्याले सिच्छा आयोक स्वतंदर भारत में सरुध्याले सिच्छा आयोक का गठन किया गए ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है, बिस्विद्याले सिच्छा आयोग का अन्य नाम है, तो बिस्विद्याले सिच्छा आयोग का अन्य नाम राधा किष्णन आयोग है, क्या है राधा किष्णन आयोग? नेक्स्ट है राधा कृष्ण आयोग का गठन कब हुआ? कब से कब माना जाता है? तो 1948-1949 नेक्स्ट पॉइंट है अंतर सांस्कृतिक भावना आवस्यक है तो राश्ट्री सुद्रवर्ता के लिए इसके लिए? राश्ट्री सुद्रवर्ता के लिए अगला पॉट देखते हैं पाठिक्रम का अनिवारता तो है तो पाठिक्रम का अनिवारता तो क्या है? समाज सेवा एवं राश्ट सेवा जो है वो पाठिक्रम के अनिवार्य तत्तो है नेक्स पॉइंट है सिच्छा संस्थानों में आवस्यक है तो सिच्छा संस्थानों में क्या आवस्यक है? सारे रिक सिच्छा नेक्स पॉइंट है बालकों की रुच बढ़ी है तो विद्याले में विद्याले प्रक्रिया में बालको के रुच कहां बढ़ी है स्काउटिंग एवम सारे रिक सिक्छार में किसमें स्काउटिंग एवम सारे रिक सिक्छार में नेक्स्ट पॉइंट है बालिक्याओं के लिए बिवस्था है girl guiding की बालकियों के लिए क्या बेवस्ता है बिद्याले में girl guiding की next point है समाज सेवा के लिए बालकों में रुच बढ़ी है तो बिद्याले किस ढ़ंग से बालकों में रुच उत्पन कर रहा है NCC एवं NSS के कोर्स के माद्यम से समाज सेवा के लिए बालकों में रुच बढ़ी है NCC एवं NSS के माद्यम से next है बालकों के सारेरिक विकास के लिए सरकार की योजना है तो बालकों के सारेरिक विकास के लिए सरकार की क्या योजना है राष्ट्री अनु सासन योजना राष्ट्री अनुसासन योजना नेक्स पॉइंट है भारत में जाति का आधार है तो भारत में जाति का आधार जन्म है नेक्स पॉइंट है विस्विद्याले सिच्छा आयोकी सिफारिस है तो विस्विद्याले सिच्छा आयोकी कैसी भारिस थी? जनतंतर को सफल बनाने वाले नागरिकों का निर्माड next point है मादमिक सिच्छा आयोग का गठन कब हुआ तो मादमिक सिच्छा आयोग का गठन 1952 से 1913 ठीके ना मादमिक सिच्छा आयोग का गठन 1952 से 1923 चलिए आगे देखते मादमिक सिच्छा आयोग का नाम है मादमिक सिच्छा का नाम मुदालियर आयोग मादमिक सिच्छा आयोग का क्या नाम है मुदालियर आयोग नेक्स पॉइंट है मुदालियर आयोग के अध्यक्ष थे तो मुदालियर आयोग के अध्यक्ष थे डाक्टर लच्मर स्वामी मुदालियर डाक्टर लच्मर स्वामी मुदालियर इनही के नाम पर मुदालियर आयोग पड़ा थे ठीक है नेक्स है मुदालियर आयोग का उद्देश से था माध्मिक सिक्षा के उद्देश से संगठन और पाठवस्तु का निर्धारन मुदालियर आयोग का जो उद्देश था माध्मिक सिक्षा के उद्देश संगठन और पाठवस्तु का निर्धारन नेक्स पॉइंट देखते हैं जन तांत्रिक नागरिक्ता का विकास करना किसका उद्देश से है तो जन तांत्रिक नागरिक्ता का विकास करना मादमिक सिच्छा का उद्देश से है ठीक है नेक्स पॉइंट मादमिक अस्तर के लिए आवस्यक है तो माध्मिक अस्तर के लिए क्या आवस्यक है ब्योसाय में ब्योसाय कुसलता में ब्रिद्धी ठीक है ने ब्योसाय कुसलता में ब्रिद्धी नेक्स पॉइंट नेत्रित के गुड़ों का विकास आवस्यक है तो नेतृत के गुरों का विकास आवस्य के किसके लिए ये माध्मिक अस्तर है तीक है नेतृत के गुरों का विकास क्या है माध्मिक अस्तर अगला पॉइंट है जो कि important है आज का विद्यार्थी कल का नागरिक और नेता होगा ये कथन किसका है ती कथन है मुदालियर आयोग का नेक्ट पॉइंट है माध्मिक सिच्छा की अवद होनी चाहिए साथ वर्स माध्मिक सिच्छा की अवद कितना जिधायत की गई साथ वर्स नेक्ट पॉइंट 11 से 17 वर्स के बालकों के लिए है 11 से 17 वर्स के बालकों के लिए मादमिक सिख्छा ठीक है ना 11 से 17 वर्स के लिए मादमिक सिख्छा ठीक है ना चलिए नेक्ट देखते हैं माध्मिक सिच्छा पुनरगठन समित नियुक्त हुई तो माध्मिक सिच्छा पुनरगठन समित कब नियुक्त हुई थी 1952 से 1913 में 1952 से 1913 ठीक है Next point है माध्मिक सिच्छा पुनरगठन समित की अध्धक्ष थेक, तो मुआधिमिक सिच्छा पुनर गठा समित के अधक्ष कौन थे, आचारे नरेंद्र देव अगला पॉइंट है कोठारी कमीशन का उद्देश है, तो कोठारी कमीशन का क्या उद्देश है, राष्ट्री सम्रिद्यों कल्याण राश्टी सम्द्यों कल्यार यह जो है, पुठारी कमीशन का उद्देस अगला बहुत इंपॉर्टेंट है सिछा का पंचमुखी कारिकरम है, तो सिछा का पंचमुखी कारिकरम पुठारी आयोग उन है कोठारी आयोग अगला पॉइंट है सामान इस्कूल पडाली देन है तो सामान इस्कूल पडाली देन जो है कोठारी आयोग की है कि किले किसकी कोठारी आयोग की सामान इस्कूल पडाली में प्रवेश का आधार होना चाहिए तो सामाने स्कूल पडाली में जो प्रवेश्कादार जो है विद्यार थी अगला सुद्रिण है प्रजातंत्र के लिए आवस्य 14 वर्ष की आयू तक के बालकों को निसुल के वम अनिवार सिच्छा प्रदान करना ठीक नेक्स पॉइंट है बिना भेद भाव के समान आवसर प्रदार करना अवस्यक है तो बिना भेद भाव के समान आवसर प्रदार करना प्रजातंत्र की सुद्रिणता के लिए आवस्यक है ठीक है ना बिना भेदवाव के समान आउसर प्रदान करना जो है इप प्रजात अंत की सुद्रिटा के लिए आवस्यक चलिए नेक्स देखते हैं देखे भाई आज जो है दिकी स्वा वीडियो है धीरे धीरे हम लोग जो है सिडिपी समापन की और बढ़ रहे हैं हालां कि अभी है यह नहीं कि अभी 2-4-6 वीडियो सब वीडियो और जा सकते हैं चुकि वीडियो बहुत लिंदी नहीं खीचना चाते और जैसे जो चैनल पर नए हो तो पहली बाद चैनल को भाई सब्सक्राइब कर लीजिए दूसरी चीज आपकी सुद्दा के लिए डिस्क्रिप्शन में प्लैलिस्ट की लिंक भी दे दी जाती है आप चाहें तो डारेक्ट लिंक के जरीए जो है जितने वीडियो पड़े हैं सब भी वीडियो सीरियल से भी आप देख सकते हैं चलिए फिराल आगए देखते हैं प्रात्मिक अस्तर पर मुल्यों के विकास के लिए सिच्छा देनी चाहिए ठीक है प्रात्मिक अस्तर पर मुल्यों के विकास के लिए कैसे सिच्छा देंगे यह रोचक कहानिया सुना कर ठीक है देखिए यह पेड़गोगी से रिलेटेट क्यूशन बन सकता है नेक्स्ट है पूर प्रात्मिक सिच्छा की अवद है तो एक से तीन वर्स नेक्स्ट है नेक्स्ट है उच्छ प्रात्मिक सिच्छा की अवद है तीन वर्स इसमें छे से आट वर्स की वच्चे समलित होते है ठीकर न नेक्स्ट पॉइंट सैच्छिक आउसर की समानता का सुझाओ दिया बहुत इंपॉर्डेंट है सैच्छिक आउसर की समानता का जो सुझाओ किसने दिया था कुठारी आयोगने किसने कुठारी आयोगने नेक्स्ट पॉइंट है नेम्न प्रात्मिक अस्तर पर बिस होने चहऊए तो नेम्न प्रात्मिक अस्तर पर जो बिस है अगला है उच प्रात्मिक अस्तर पर बिशे होने चाहिए तो आयोग ने उच प्रात्मिक अस्तर पर कैसे बिशे को समलित किया कम से कम दो भासा ठीक है ने तो कम से कम दो भासा जैसे हिंदी अंग्रेजी हिंदी संस्कृत इस टाइप से गणित बिज्ञान समाजी का अध्यन तथा काला ठीक है ने अगला पॉइंट है प्रात्मिक अस्तर पर सिच्छन पर दिया होनी चाहिए तो प्रात्मिक अस्तापल कैसी होई चीश से चड़ भी लोचदार और गतिसील लोचदार और गतिसील चलिए नेक्स देखते हैं मुदालियर आयोग के अध्यर्च किस विद्याले के कुलपती थे बहुत इंपोर्टेंट है तो जो मुदालियर आयोग के अध्यर्च थे वो मद्रास विद्याले के कुलपती भी थे मुदालियर आयोग के अध्यर्च मद्रास विद्याले के कुलपती थे ठीक है नेक्स देखते हैं आचार नरेंदेव कमेटी की रिपोर्ट प्रस्तुत की गई तो आचार नरेंदेव कमेटी की रिपोर्ट उननाईस सो तिरपन में प्रस्तुत की गई नेक्स्ट है 1949 में आचार नरेंदेव कमेटी ने अपनी रिपोर्ट प्रस्थुत की तो प्रात्मिक तथा माजमिक सिच्छा की जो 49 वेनों ने रिपोर्ट प्रस्थुत किया वो प्रात्मिक तथा माजमिक सिच्छा की थी नेक्स्ट पॉइंट है भारती सिच्छा के छेतर का इनसाइकलोपीडिया कहते है तो राश्टी सिच्छा आयो को बहुत इंपर्टेंट है इसको आप केर करके माइन में बसा लेंगे भाई भारती सिच्छा के छेतर का इनसाइकलोपीडिया क्या है राश्ट्री सिच्छा आयोग नेक्स पॉइंट है कोठारी आयोग ने भारती भासाओं के लिए सुझाओ दिया तो कोठारी आयोग ने भारती भासाओं के लिए जो सुझाओ दिया किस लिप में था रोमान लिप में ठीक है ना रोमन लिप में कुठारियाग ने भारति भासाओं के लिए सुझा दिया था अगला है नई दिल्ली में स्रीमती इंद्रा गाधी ने राज्यों के सिच्छा समेलन में भाग लिया नई दिल्ली में श्री मती इंद्रा गाधी ने राज्यों के सिच्छा समेलन में भाग लिया तो कब लिया था? दो जून 1981 नेक्ट पॉइंट है बिग्यान एउम तकनीक पर आधारी सिच्छा है तो बिग्यान एउम तकनीक पर आधारी सिच्छा आधुनिकी करण क्या है आधुनिकी करण अगला जो की बहुत इंपॉर्टेंट है प्राद्मिक सिच्छा साची कनभो वो प्रयोग में लाना सिखाती है एक इसका है दी हैंड बुक फार टीचर्स नेट्स देखा जाए प्राद्मिक सिच्छा का इतिहास प्रारंब है तो प्राद्मिक सिच्छा का इतिहास कब से प्रारंब माना जाता है ब्रिटिस काल से ही ठीक है ब्रिटिस काल से ही प्राद्मिक सिच्छा का इतिहास प्रारंब माना जाता है प्रात्मिक सिच्छा को प्रारम किया गया तो प्रात्मिक सिच्छा को मिसनरियों द्वारा प्रारम किया गया किनके द्वारा मिसनरियों द्वारा नेक्ट पॉइंट है इस्ट इंडिया कंपनी द्वारा प्रात्मिक सिच्छा के लिए प्रथम प्रयास किया गया 1813 आग्यापत्र के बाद ठीक है ना East India Company द्वारा प्रात्मिक सिच्चा के लिए प्रतम प्रयास किया गया गाजा अठारा सो तेरा आग्यापत्र के पाद ठीक है नसे 1813 के आग्यापत्र के आगला पोइंट है सर प्रतम सर साधार्ण को सिच्छा का प्रबंद किया गया आपको 1854 की घोसड़ा पत्र से मिलता है सरकुतम सरसाधर्ण को सिच्छा का प्रबंद किया गया 1854 की घोसड़ा पत्र से नेक्स पॉइंट है प्रात्मिक सिच्छा का अभिप्राय है तो प्रात्मिक सिच्चा का क्या प्रा है? पांच से साथ वर्स तक का सिच्चा काल नेक्स पॉइंट है गाधी जी प्रारंबिक सिच्चा को कहते है तो गाधी जी प्रारंबिक सिच्चा को क्या कहते है? बेसिक सिच्चा इसलिए बेसिक सिच्छा के जनक भी इनी को माना जाता है ठीक है बेसिक सिच्छा के जनक भी जो है गाधी जी है मात्मा गाधी ठीक है अगरा पॉइंट है बेसिक सिच्छा थी तो बेसिक सिच्छा थी क्या है साथ से चवुदा वर्ष तक अनिमार एवम नहसुल्क सिच्छा नेक्स्ट पॉइंट है बेसिक सिच्छा समबंधित थी तो बेसिक सिच्छा किसे समबंधित थी? हस्त कलास अगला बहुत इंपॉर्टेंट है गाधी जी की बिचारधारा प्रभावित थी तो गाधी जी की विचारधारा आदर्स वाद से प्रभावित थी गाधी जी की विचारधारा किसे प्रभावित थी आदर्स वाद से ठीक है नेक्स्ट पॉइंट है सिच्छा से मेरा तात पर बालक और मनुस्ट की समस्त सारेरिक मांसिक यों आत्मिक सक्तियों का विकास करना है किसका कथन फिर से सुन लिजे सिच्छा से मेरा तात पर बालक और मनुस्ट की समस्त सारेरिक मान से कि हम आत्मिक सक्तियों का विकास करना है एक किसका कथन है महात्मा गाधी का चले आगे देखते हैं प्रात्मिक सिच्चक का उत्तरदाईट अस्थानिय संस्थाओं को दिया गया किसकी सिपारिश पर? 1882 भारतिय सिच्चायों की सिपारिश पर 1882 में भारतिय सिच्चायों की सिपारिश पर प्रात्मिक सिच्चक का उत्तरदाई तो अस्थानिय संस्थाओं को दे दिया गया अगला पॉइंट है बड़ाओदा नरेश द्वारा 1892 में प्रयास किया गया अगला है उन्नीस सो इग्यारा में केंद्री धारा सभा में एक बिधेक प्रस्तुत किया गया उन्नीस सो इग्यारा में केंद्री धारा सभा में एक बिधेक प्रस्तुत किया गया किसके द्वारा गोखले के द्वारा अगला पॉइंट है गोखले के बिधेक द्वारा सर्प्रतम अनिवार सिच्छा अदनियम पारित किया गया गोखले ने जो बिधेक प्रस्तुत किया उसके अंसर गोखले के बिधेक द्वारा सर्प्रतम अनिवार सिच्छा अदनियम कहां से पारित हुआ मुंबई में नेक्स पॉइंट है स्वसासन प्रारंभ हुआ तो स्वसासन 1921 स्वसासन का प्रारंभ हुआ 1921 नेक्स पॉइंट है स्वसासन का उद्देश से था तो स्वसासन का क्या उद्देश था प्रात्मिक सिच्छा को अनिवारे बनाना प्रात्मिक सिच्छा को अनिमार्य बनाना नेक्स पॉइंट है संसद में अधिनियम पारित हुआ तो संसद में अधिनियम कप पारित हुआ था 2002 में और नेक्स पॉइंट है 2002 में समिधान संसोधन हुआ तो 2002 में जो समिधान संसोधन हुआ को था सम्मिद्यान संसोधन था 86 ठीक है ने 86 नेक्स्ट है 2002 अदनियम पारित हुआ तो 2002 अदनियम किसलिए पारित हुआ था प्रात्मिक सिच्छा के लिए ठीक है ने प्रात्मिक सिच्छा के लिए 2002 अदनियम पारित किया गया चलिए, आगे देखते हैं, प्रात्मिक सिच्छा बालकों का अधिकार है, प्रात्मिक सिच्छा बालकों का अधिकार है, कौन सा अधिकार है, बुनियादी अधिकार, याद रखिएगा, प्रात्मिक सिच्छा बालकों का बुनियादी अधिकार है, ठीक है, नेक्ट पॉइंट है, बच्चों के लिए नहसुल के उम अनिवार सिच्छा का अधिकार अधिकार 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 अधिका लागू हो गया है नेक्स पॉइंट है बहुत इंपोर्टेंट है RTE ठीक है RTE Right to Education पोड़ बनाने की संबैधानिक अनिवारता है RTE जो है पोड़ बनाने की संबैधानिक अनिवारता है किसकी राज सरकार यों अस्थानिय निकाएग ठीक है Right to Education पोड़ बनाने की संबैधानिक अनिवारता है किसकी है राज सरकार यों अस्थानिय निकाएग अगला पोइंट है RTE को जोड़ा गया संबैधान में तो अनुच्छेद 21 क ठीक है न अनुच्छेद 21 क है तो अनुच्छेद 21 क क्या है मूल अधिकार है ठीके न है अनुच्छेद 21 का मूल अधिकार है अगला पोइंट है अनिवार सिच्छा का लच 1960 में पूरा होना था वह पूरा हुआ तो अनिवार सिच्छा का लच जो रखा गया था शुर्वाति दोर में वह 1960 में रखा गया था लेकिन वह का पूरा हुआ 1995 में पूरा किया नेक्स पॉइंट है तीस प्रस्षत अब्याई अवरोधन लिखा है अवरोधन सैचिक कार्डों से होता है ठीक है यह किसका कथन है स्री जेपी नायक का ठीक है अवरोधन आप देख लीजिए आप कहेंगे कलते बढ़ा दिया गया अवरोधन ठीक है ने अवरोधन याद रखिए गया तो तीस प्रस्षत अपव्य अवरोधन सैचिक कार्डों से ताई कथन है जेपी नायक का अगला है प्रात्मिक विद्याले के अध्यापक को करनी चाहिए तो प्रात्मिक विद्याले के अध्यापक को निदानात्मक परिछन मुल्यांकन करना चाहिए ठीक है ना प्रात्मिक विद्याले के अध्यापक को निदानात्मक परिछन यह मुल्यांकन करना चाहिए बहुत important ठीक है तो भाई चैनल पर नहीं हो तो पर लिए चैनल को subscribe कर लीजिएगा like, share, comment करना न भूले कोई problem हो तो आप comment करके पूत भी सकते हैं इसके लावाँ आपको बता दें कि इस चैनल पर ये आपको GDP नहीं इसके अलावां भी आपको competitive level की सभी जानकारियां मिल जाएगी किसी भी vacancy की news update भी आपको बराबर समय पर मिल जाएगी चाहिए वो UPSSAC हो चाहिए सिंखचक संबंदी TGT PGT किसी की भी तो आपको समय समय पर सुचना देते रहते हैं तो आज के लिए बस इतना ही आज की topic जो हो पूरी इसी complete की गई ठीक है next topic में फिर मिलते हैं तो तब तक के लिए धन्यबाद next video का wait करिए और सभी वीडियो देखने के लिए आपको description में लिंक भी दे दी गई है वहाँ से आप direct playlist के जरिए description में जो playlist की लिंक है उसकी जरिए आप सभी वीडियो एक तरफ से भी देख सकते हैं ठीक है चलिए आज के लिए बस इतना ही ठीक धन्यबाद